Evening friends, welcome back to our class. Today we are going to study here Indo Anglian literature. इससे पहले हमने थ्री पॉइंट्स कंप्लीट कर लिए हैं। फर्स्ट पॉइंट हमने कंप्लीट किया था Metaphysical Poetry और उसके बाद हमने इम्प्रेशनिज्म कंप्लीट किया था और उसके बाद कल हमने पढ़ा था इंटीरियर मोनोलॉग। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Indo Anglian literature. Indo Anglian literature इसके वर्ड से ही समझ में आता है। इंडो मतलब इंडिया, इंग्लि एंग्लियन लिटरेचर अंग्रेजी साहित्य कि भारत अंग्रेजी साहित्य। What is it, आखिर ये होता क्या है, इसको हम शॉर्ट में एक डिफाइन करते हैं, एक शॉर्ट डेफिनेशन इसके हम बनाते हैं, इसके बाद हम इसकी डिटेल में स्टडी करेंगे। तो हम इसको शॉर्ट में देखते हैं कि Indian English literature is a body by writers. Indian English जो लिटरेचर है is a body by writers from India who wrote in English. ऐसे लेखक जो इंडिया में थे या इंडिया में रहे थे, इंडियन थे और उन्होंने इंग्लिश में लिखा, एंड हुज नेटिव और को नेटिव, उनकी जो नेटिव है मातृभाषा एंड को नेटिव लैंग्वेजेस हैं, could be one of many Indian languages, जो could be one of many Indian languages, many Indian languages में कुछ भी हो सकती हैं, मतलब यहाँ की बहुत सारी लैंग्वेज हैं, उनमें से कोई सी भी उनकी एक लैंग्वेज मातृभाषा के रूप में हो सकती है, हिंदी भी हो सकती है, कन्नड़ भी हो सकती है, तमिल भी हो सकती है, but they wrote in English, पर उन्होंने लिखा किस में, इंग्लिश में लिखा। तो हम कहेंगे कि Indian English literature is a body by writers from India who wrote in English. ऐसे लेखक जो भारत में रहे, चाहे वह थोड़े समय के लिए रहे हों, पर उन्होंने अपना वर्क इंग्लिश में लिखा और उनकी लैंग्वेज जो नेटिव और को नेटिव लैंग्वेजेस हैं वो भारत की किसी भी लैंग्वेज में से एक हो सकती हैं। Its early history, Indo Anglian literature की जो हम अर्ली हिस्ट्री की बात करें, the work of Michael Madhusudan Dutt, तो सबसे पहले इसकी शुरुआत किसने की थी? इसकी शुरुआत सबसे पहले माइकल मधुसूदन दत्त ने की थी और फिर इसके फॉलोअर्स में जो सबसे पहले फॉलोअर करने, फॉलो करने वाले थे उसमें ए, RK Narayan थे और उसके बाद Mulk Raj Anand, Raja Rao, नसीम इजेकियल, इन सब ने भी इसको फॉलो किया। आगे हम देखते हैं Indo Anglian literature. Indo Anglian literature में जो फर्स्ट बुक पब्लिश हुई, फर्स्ट नॉवेल पब्लिश हुआ और जो सबसे पहले ट्रांसलेशन किया वो कौन-कौन सी चीज़ें थी और किस किस ने किया उसके बारे में हम एक बार शॉर्ट में देखते हैं कि फर्स्ट बुक इन इंग्लिश, जो पहली बुक इंग्लिश में आई थी उसका नाम था ट्रेवल्स ऑफ डीन मोहम्मद, 1794 में ये आई थी बाय शेख ऑफ डीन मोहम्मद। और इसे कंपोज किसने किया, लिखा किसने था, बाय शेख ऑफ डीन मोहम्मद ने। हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि फर्स्ट इंडियन इंग्लिश नॉवेल, जो फर्स्ट इंडियन इंग्लिश नॉवेल था वो उसका नाम था राजमोहन्स वाइफ 1986 में। एंड ये किसके द्वारा लिखा गया था, बंकिम चंद्र चटो-, चट्टोपाध्याय।
जो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे वो कंपोज़र भी थे। किसके कंपोज़र थे? वंदे मातरम के कंपोज़र भी थे। एंड ट्रांसलेशन ऑफ महाभारत, जो सबसे पहले महाभारत जो हमारा ग्रेट इपिक माना जाता है, उसका जो सबसे पहला इंग्लिश ट्रांसलेशन भी हुआ वो किसने किया था? केसरी मोहन गांगुली ने। तो ये INDO ANGLIAN LITERATURE से रिलेटेड कुछ वर्क्स हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप इसे कॉपी में नोट डाउन करें। नेक्स्ट हम देखते हैं INDO ANGLIAN LITERATURE। इसके एक बार हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि INDO ANGLIAN LITERATURE, तो हम देखते हैं INDO ANGLIAN LITERATURE और INDO ANGLIAN LITERATURE और इंडियन इंग्लिश लिटरेचर। जो INDO ANGLIAN LITERATURE है या जो हमारा इंडियन इंग्लिश लिटरेचर है, इज ए स्पेसिफिक टर्म, ये एक विशिष्ट शब्दावली है। स्पेसिफिक मीन्स विशिष्ट, टर्म मीन्स शब्दावली, that refers to the work, जो उनके वर्क्स को रेफर करता है, ऑफ राइटर्स इन इंडिया, जो भारत के लेखक थे, भारत के राइटर्स थे, हु राइट इन इंग्लिश, जो किसमें लिखते थे? इंग्लिश में लिखते थे। तो हम कहेंगे कि INDO ANGLIAN LITERATURE या इंग्लिश लिटरेचर है, इंडियन इंग्लिश लिटरेचर है एक स्पेसिफिक टर्म, एक विशिष्ट शब्दावली है जो भारत के उन साहित्यकारों की रचनाओं का उल्लेख करती है, उन राइटर्स जो इंडिया के राइटर्स हैं उनके वर्क्स का उल्लेख करती है जो अंग्रेजी में लिखते थे, हु राइट इन इंग्लिश, जो इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते थे। It is early history began with the writers, जो इसकी अर्ली हिस्ट्री है, मतलब भारतीय अंग्रेजी लेखन का जो इतिहास है वो with the writers like R K Narayan, Mulk Raj Anand, Raja Rai, Naseem Ezekiel, A K Ramanujan, Girish Karnad, इन सब के द्वारा देखा जाता है या इन सब के साथ ही आरंभ हुआ था। सबसे पहले मधुसूदन दत्त ने इसकी शुरुआत की थी अर्ली हिस्ट्री में, पर उसके बाद इसको इन सभी राइटर्स के द्वारा, किस किस के द्वारा? R K Narayan, Mulk Raj Anand, Raja Rai, Naseem Ezekiel, A K Ramanujan, Girish Karnad, इन सभी एटसेट्रा, इन सभी राइटर्स ने इसको फॉलो किया। And who wrote in English language, और उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेजेस, लैंग्वेज में लिखा। इन सब ने अपने वर्क्स को इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा, इसीलिए इन सबको INDO ANGLIAN LITERATURE के राइटर्स कहा जाता है। मतलब ये कै-, कैसे राइटर हैं? Indo Anglian writers. It is also associated with the work.
It is also associated with the work of members of Indian diaspora. That's mean it is also associated, ये जुड़े हुए हैं with the works of members, उन लोगों के कार्यों से भी ऑफ इंडियन डायपोरा। डायपोरा का मतलब होता है राइटर्स ऑफ इंडियन ओरिजिन, जो इंडियन ओरिजिन के राइटर्स हैं लिविंग अब्रॉड, पर वो विदेशों में बसे हैं। ऐसे लोग जो विदेशों में बस गए हैं, ऐसे जो भारतीय मूल के लेखक हैं पर कहाँ बस गए हैं, विदेशों में बस गए हैं, ऐसे लेखक को भी इससे जुड़े हुए हैं। किससे जुड़े हुए हैं? INDO ANGLIAN LITERATURE से। तो हम कहेंगे इट इज़ ऑल्सो, जो INDO ANGLIAN LITERATURE है वो जुड़ा हुआ है ऐसे इंडियन मेंबर्स से भी जो राइटर्स इंडिया के हैं पर अब्रॉड में बस चुके हैं। सच एज, उनमें से कुछ हैं V S Naipaul, Kiran Desai, Jhumpa Lahiri, Salman Rushdie etcetera. अब हम नेक्स्ट में बात करते हैं the term INDO ANGLIAN LITERATURE should not be confused. The term INDO ANGLIAN LITERATURE, जो टर्म है, शब्दावली है INDO ANGLIAN LITERATURE की, should not be confused with the term, किसके साथ कंफ्यूज नहीं होनी चाहिए? With the term Anglo Indian literature. Indo Anglian, INDO ANGLIAN LITERATURE और एंग्लो इंडियन लिटरेचर में क्या अंतर है? देखो एक शॉर्ट में हम इसको डिफाइन करते हैं, कल हम इसके बारे में ही चर्चा करेंगे एंग्लो इंडियन लिटरेचर के बारे में कि एंग्लो इंडियन लिटरेचर क्या होता है। ये भारत में ही अंग्रेज़ साहित्यकार होते हैं, जो भारत में जो अंग्रेज़ लोग रहकर जो अंग्रेज़ी में लिखते हैं उसे हम कहते हैं कि वो होते तो विदेशी हैं, उनमें से मदर फादर में से एक विदेशी हो सकता है और वह भारत में रहकर इंग्लिश में लिखते हैं तो हम उन्हें एंग्लो इंडियन राइटर्स कहते हैं। पर आज हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? INDO ANGLIAN राइटर्स के बारे में, जो इंडिया के होते हैं। इंडिया मूल किसके हैं? वो भारतीय मूल के हैं, विदेशों में बस भी सकते हैं और भारत में रहकर भी वो इंग्लिश में राइट करते हैं। वो सब क्या हैं? INDO ANGLIAN LITERATURE के राइटर्स। तो हम कहेंगे जो INDO ANGLIAN LITERATURE है उसे हमें एंग्लो इंडियन लिटरेचर से कंफ्यूज नहीं करना चाहिए। कंफ्यूज का मतलब है यहाँ पर कि हमें इसको INDO ANGLIAN LITERATURE को एंग्लो इंडियन लिटरेचर से जोड़कर नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि which is a branch of English literature, क्योंकि ये किसकी ब्रांच है? इंग्लिश लिटरेचर की वह शाखा है, क्योंकि यह इंग्लिश लिटरेचर की वह शाखा है प्रोड्यूस्ड बाय इंग्लिश मैन, जिसे भारत में रहे अंग्रेज़ लेखकों ने लिखा है, even if for a short while, चाहे वह थोड़े समय के लिए ही भारत में क्यों न रहे हों, पर अंग्रेज़ लेखकों ने जो भारत में रहे हैं उन्होंने ही इसे इंग्लिश में लिखा है। Thank you so much. आपको वीडियो समझ में आया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके अपनी नोटबुक में आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें आगे के वीडियोस और नोटिफिकेशन प्राप्त करने।